नमस्कार आप देख रहे हैं गुड डियूस टुड़े मैं हूँ अनन्दभट पैक्चेक के साथ सबसे पहले यानि कि आज वारल ख़वरों की पड़ताल से पहले होली की धेरों शुबकामनाएं आपको होली का मौका है इसका मतलब ये नहीं है कि सोशल मीडिया पर संदेशों की सूचनाओं की तस्वीरों की या फिर फोटोज की आवाजा ही बंद हो जाएगी बदस्तूर जारी रहती है और इसलिए होली के दिन भी फैक्ट चेक जरूरी होता है चो हम करेंगे आपके लिए और काफी वारिल है इस वीडियो में योगी को अपने माथे पर राख लगाते हुए देखा जा सकता है इसे शेर करने वाले लोग ऐसा कह रहे हैं कि सीम योगी एक शहीद पुलिस कॉंस्टेबल की राख को अपने माथे पर लगा रहे हैं सच्चाए क्या है इस रिपोर्ट में पुमेश पाल हत्याकांट के बाद जारी पुलिसिया कारेवाई के बीच सोशल मीडिया पर यूपी के मुख्यमंतरी योगी आदितिनात का एक वीडियो वारल हो रहा है दावा किया जा रहा है कि प्रियाग राज में उमेश पाल हत्याकांट में शयाइद हुए पुलिस कॉंस्टेबल के शव की राख से योगी आदितिनात ने तिलक करते हुए उन्हें सम्मान दिया एक फेस्बूक योजर ने वारल वेडियो को शेयर करते हुए लिखा जहां सनातन हिंदु धर्म का राज होता है वहां राजा अपने कर्तब बेनिष्ट दिवंगत सैनी के शव की भस्म को अपने माथे पर लगाता है उनके चरणों में शीष उकाता है और जहां धर्म निर्पेक्ष और सेकुलर राज है वहां उनी सैनकों की विध्वा विरंगनाओं के साथ राज की पुलिस धक्का मु वारल वीडियो सोचल मेडिया के कई प्लेटफॉर्म पर तेजी से वारल हो रहा है लेकिन वीडियो को लेकर जो दावा किया जा रहा है उसकी सच्चाई क्या है वो पता लगाना जरूरी हो गया था लिहाजा गुड न्यूज टूडे की फैक्ट चेक टीम ने वारल वीडि वहां पर पड़ी राग से वह तिलक लगाते हैं और फिर उनके बाद वहां मौजूद अन्य लोग भी ऐसा ही करते हैं ऐसे में वायल वीडियो के ओरिजनल सोर्स को ढूडने के लिए हमने कीवर्ड सर्च किया जिसके जरिये ये वीडियो एक फेस्बुक पेज़ पर मार्च 2022 के एक पोश्ट में मिला इसमें वीडियो के साथ लिखा है होलिका दहन के बाद का संसकार को पालन कर उसके राह को माथे लगाते गोर रश पिठा दिश्वर महंत योगी अदितनाथ मतलब तहकीकात के पहले चरण में ही दावे की असलियत सामने थी लेकिन हमने अपनी परताल रोकी नहीं ख़बर के बारे में और सर्च किया सर्च के जरिये एक पत्रगार का ट्विट मिला 22 मार्च 2022 के इस ट्विट में उन्होंने लिखा है कि सियम योगी अदितनाथ ने हिंदू धर्म की परंपरा का पालन करते हुए हॉलिका तहन के बाद उसकी राख और मात्य पर लगाया साल 2022 में सियम योगी हॉलिके अउसर पर अपने ग्रिय जनपत गोरकपुर गे थे गोरकपुर का बाबा गोरकणात मंदिर भारत के प्राशिन मंदिरों में से एक है जहां हर साल की तरह 2022 में भी सीम योगी होली से जुड़े विशिष धार्मिक कारिक्रमों में शामिल हुए थी परताल के दोरान एक रिपोर्ट विफ एक चेक टीम के हाथ लगा जिसमें ये जानकारी दी गई है कि गोरकपुर में हौली का देहन की राह को माथे पर लगा कर हौली की शुरुआत करने की परमपरा है इस रिपोर्ट में सीम योगी की माथे पर राख लगाने की एक तस्विर भी मौजूद है एक रिपोर्ट के जरिये ये भी सामने आया कि सीम योगी ने गुरक पूर मंदिर में हुए हौली का दहन के बाद उसकी रात को वहां मौजूद साधूँ और सभी लोगों के माथे पर लगाया था इसके बाद हमने सीम योगी के साल 2022 में हौली मनाने से जुड़े और वी वीडियोस खोजे ऐसा करने पर हमें एक रिजनल अधिकारिक यूट्यूब चैनल पर एक वीडियो मिला वारल वीडियो में दिख रहे पीले कपड़े पहने एक शक्स को इस वीडियो में भी देखा जा सकता है इस तरफ फैक चेक से ये स्पष्ट हो गया कि ये वीडियो साल 2022 में बाबा गोरकनात मंदिर में मनाई गई हौली का है इसमें सीम योगी हौली का देहन के बाद उसकी राख को अपने माथे पर लगा रहे है वीडियो को प्रयाग राज उमेशबाल हत्याकान से जोड़कर गलत दावे से वारल किया जा रहा है संजना सक्सेना आशिश कुमार के साथ टीम फैक चेक गुजिर्श दे सोशल मीडिया पर दावा किया जारा कि तमिलनाडू के मुखे मंतरी अमके स्टालिन ने राज्य में रह रहे हिंदी भाषी राज्यों के प्रवासियों को 20 मार्च तक राज्य छोड़ने का अल्टिमेटम दे दिया है नहीं तो उन्हें जान से मार दिया जाएगा जानिये इस वारल दावे की हकिकत क्या है तमिलनाडू में बिहार के अप्रवासि मजदूरों की पिटाए की तज़्विर सोशल मेडिया और मेडिया पर आए तो जम कर हंगामा हुआ मजदूरों के साथ किये गए वहवार को लेकर बहस दुछ दिए हिंदी भाशी और तमिल भाशी का मुद्गा भी गुंजा इसका असर ये हुआ कि आरूपी पर एक्शन लेते हुए उसे गिरफ़तार कर लिया गया इसके साथ इस मामले में खौप फैलाने वालों पर विशिकंजा पुलिस के तरफ से कसा गया इसके तहए तीन लोगों पर एफायार दर्ज की गए इतना ही नहीं एक नामी हिंदी अखबार के संपादक के खिलाब भी मामला दर्ज कर लिया गया बीजेपी के प्रवक्ता प्रशांत उम्राव के खिलाब मामला दर्ज गिरफतारी के लिए पुलिस टीम लगा दी गए हालाकि इस बीच एक अखबार की खबर से जोड़ी तस्वीर सोशल मीडिया पर वारल हो रही है इसमें मुख्य मंतरी के एक बयान का हवाला देते हुए धमकी जैसी बात कही जा रही है वारल पोष्ट में अखबार की कटिंग में ये कहा गया है कि तमिलाडू के मुख्य मंतरी इस्टेलिन ने हिंदी भाशी राज्यों के प्रवासियों को 20 मार्श तक राजी छोड़ने का अल्टिमेटम दिया है नहीं तो उन्हें जान से मारने की बात कही है इसमें यूपी के मुख्य मंतरी योग्या दितनाथ के भी एक बयान का जिक्र किया गया है जिसमें उन्होंने सभी अप्रवासि मजदूरों से अपने अपने राज्यों में लोटने की अफील की है साथ ही लोटने वाले मजदूरों को रोजगार देने का वादा किया है तमिलाडों के मुख्यमंतरी श्टेलिन का ये बयान चौकाने वाला है क्योंकि किसी राज के मुख्यमंत्री के रूप में शपत लेते हुए, उसे वो कहना होता है कि वो राज के मुख्यमंत्री के रूप में किसी से भेदभाव नहीं करेगा, ऐसे में क्या अपने ही देश के दूसरे राज के नागरिकों को मारने की बाद वोई मुख्यमंत्री कर सकता है यह चोगाने वाला है यही वज़ह है कि पैप चेक टीम ने इसकी पर्ताल करने का थैसला किया अपनी पर्ताल के लिए जब हमने कथित खवर की तस्वीर को गौष से देखा तो पाया की ये एक editing software है, जिसकी मदद से किसी अकबार की clipping या banner को design किया जा सकता है, ये Google Play Store पर व्यू प्लब है, इसके साथ ही हमने संबंदित खबर को अकबार के नाम के साथ तलाशने की कोशिश की, लेकिन हमें कोई ऐसी खबर हाथ नहीं लगी, इसके बाद खबर को लेकर अकबार की से भी सफाई आई कि, ऐसी कोई खबर अकबार की तरफ से प्रकाशित नहीं की गई है, खबर में योगी आदितनात के जिस बयान का हवाला दिया गया, उसे भी हमने ढूनना चाहा, लेकिन उनके इस बयान से जोड़ी कोई भी खबर हमें नहीं मिले, इस मामले में राजी के राज के सभिक और प्रवासी मजदूर सुरक्षित है, इनके मदद के लिए पुलिस हेल्पलाइन नंबर भी दिया गया है, हमारी पड़काल में ये साफ हो गया कि, जिस अकबार की कथित खबर में मुख्मंत्री के बयान का हवाला दिया जा रहा है, वो बयान मुख्मंत्र इस टैलिन ने नहीं दिया है, खबर को एडिटिंग टूर के मदद से, मन गढ़न तरीके से बनाया गया है, लिहाजा वारल पोस्ट में किया जा रहा दावा पूरी तरह गलत है, फट चेक टेम, फूट निस टूटेम सोशल मीडिया पर आस्ट्रेलिया एक क्रुकेटर डेविड वार्नर को लेकर एक दावा तैर रहा है, जिसके जरीए ये कहा जा रहा है कि वार्नर इसलाम कबूल करने के लिए जामा मजद पहुंच गए थे, लेकिन किसी के समझाने के बाद वो वापस लोट गए, जब वार सोशल मीडिया पर आस्ट्रेलिया एक क्रुकेटर डेविड वार्नर की दो तस्वीर वारल हो रही है, जिसको पोश्ट करने वाले का दावा है कि दिल्ली टेश्ट के दौरान डेविड वार्नर इसलाम धर्म कबूल करने के लिए जामा मस्जिद पहुच गए थे, लेकिन किसी ने उन्हें समझाया तो वो वापस लोट गए, वारल तस्वीरों में वार्नर किसी आतिहासिक इमारत के जालिदार दरवाजे के पास खड़े दिखाई दे रहे हैं, इसी फोटो के साथ कई यूजर्स अलग-अलग का अप्श सुर्खियों में रहती, क्योंकि कई साल पहले पाकिस्तानी खिलाडी यूसफ यौहाना ने इसाई धर्म छोड़कर मुस्लिम धर्म अपनाया था, तो ये खबर सुर्खियों में थी, लेकिन यहां ये खबर कहीं नहीं थी, ऐसे में हमने तहकिकात शुरू की, ताकि इस पो कोई खबर नहीं मिली, जिसमें वार्नर ने इसलाम कबूल करने की इच्छा जताए हो, या उनके इसलाम कबूल करने के लिए जामा मजची जाने की बात कही गई हो, वारल तस्वीर को रिवर्स सर्च करने पर ये हमें वार्नर की इंस्टाग्राम पोश्ट मिली, जिसमें 20 फरवरी 2023 को वार्नर ने कुछ तस्वीरत पोस्ट की थी। इन्हें शेयर करते हुए उन्होंने लिखा था कि ये दिल्ली में उनके परिवार के साथ धूमने की तस्वीरे हैं। इसके साथ उन्होंने अपने पॉलोवर्स से ये जगा गेस करने के लिए भी कहा थी। वार्नर की पोस्ट की गई तस्वीरों को खंगालने पर हमें एक तस्वीर मिली जिससे सारा राज पुल गिला। क्यूंकि वो दिल्ली टेस्ट के दोरान हिमायू का मगबरा देखने के लिए गए थी। हमें कई मीडिया रिपोर्स भी इंटरनेट पर मिली जो इस ख़बर की पुश्टी कर रही थी कि डेविड वार्नर ने दिल्ली टेस्ट के दोरान हिमायू का मगबरा का परिवार समेथ नमड किया थी। इस तरह से हमारी पर्ताल में ये साबित होता है कि आश्टेलियाई खिलाडी डेविड वार्नर को लेकर जो बात सोशल मीडिया पर फैलाई जा रही है वो सरासर गलत है। दरसल दिल्ली टेस्ट मैश खत्म होने के बाद वो अपने परिवार के साथ हमायू का मगबरा देखने गए थी। सुमित कुमार दूबे के साथ टीम फैल्क चेक गुट नियूश टूड़े। पाकिस्तान की हालत बच से बत्तर होती जा रही है इन सब के बीच सोशल मीडिया पर एक वीडियो वारल हो रहा है जिसमें सड़क पर लोगों का हुजूम दिखाए दे रहा है। दावा किया जा रहा है कि वीडियो में देख रही भीड पाकिस्तान के पूर प्रधान मंतरी इमरान खान के समर्थकों की है जो इसलामबाद में पाकिस्तान की फौज के विरुद जमा हुई है। दावा ये भी किया जा रहा है कि पाकिस्तान में जल्द ही गृही युद्ध हो सकता है और आपस में लोग लड़ मरेंगे। वारल दावे की सच्चाए क्या है इस रिपोर्ट में देखिए। माजरा क्या है पाकिस्तानी फोर्ट के खिलाफ हल्द बूर्ट पूर्द पूर्धान मंतरी इमरान खान के समर्थिक्तिंग का एलान जंग। वारल वीडियो सोशल मीडिया पर जबरदस तरीके से वारल हो रहा है। अब होगा ग्रियुद जिहादी देश में। इसलामाबाद में इमरान खान के सपोर्ट वालों की भ्यूर की ताज़ा वीडियो देखो। पाकिस्तान की फोर्ट के खिलाफ ऐसा महौल पहले कभी नहीं बना। आपस में ही लड़ मरेंगे ये जिहादी जैसानातन। हालांकि ये बात सच है कि पाकिस्तान पुछले दो दशक के सबसे खराब हालात को छील रहा है। देश इस वक्त आर्थिक संकत, राज़तिक अराजकता और उत्तर पश्चिम शेत्रों में आतन की हमलों का सामना कर रहा है। खराब हालत के कारण पाकिस्तान की संसाधन खत्म होते जा रही है। आर्थिक गिरावट का सीधा असर जनता पर पड़ा है। पाकिस्तान पर विदेशी कर्ज बढ़ता जा रहा है, जिस वजह से उसे लोन मिलने में दिक्कते हो रही है। लेहाजा पाकिस्तान धीरे धीरे दिवालिया होने की कगार पर खड़ा है इस सब के बीच में ये वारल दावा हैरान करने वाला था लेकिन जब वीडियो तेजी के साथ सोशल मीडिया पर साख्यूलेट होने लगा तो फिर गुड नियू सुडे की फैक्ट्रेक टीम भी आक्टिफ हो गई सबसे पहले वीडियो को गौर से देखा गया वीडियो में इमारतों से घिरे बड़े से मैदान में भारी संख्या में लोग नज़र आ रहे हैं मैदान के बीच में एक खंबा और एक मारत के उपर जंडा भी फ्रहराता देखा जा सकता है ऐसे में सौर्च और जूट का पता लगाना ज़रूरी हो गया था वारल वीडियो से स्क्वीन ग्राब निकाल कर गूगर रिवर्स इमेज सर्च किया तो 27 फरवरी 2023 का एक ट्वीट मिला जिसमें हूब हूँ यही वीडियो मिला जब ट्वीट के रिपलाई में हमारी नजर गई तो कई यूजर्स वीडियो को मैक्सिको का बता रहे थे लंबे वक्त तक स्पेन की कॉलोनी के रहने वाले मैक्सिको में पड़ी तादाद में लोग आज भी स्पैनिश बोलते हैं फ्वीट और संबंधित की वर्स की मदद से सर्च करने पर 27 फरवरी 2023 की BBC की रिपोर्ट मिली जिसमें मैक्सिको की कई शेहरों में सरकार की किये गए 24 उभारों के विरोध में लोग जमा हुए आयोजिकों के मताबिक राजधानी मैक्सिको सिटी के अतिहासिक जो क्लो स्क्वेर में 5 लग से ज्यादा लोग जमा हुए दरसल मैक्सिको में सांसदों ने पिछले हफ़ते नैशनल इलेक्टोरल इंस्टीट के बजट को कम करने और इसके स्टाफ में कटौती करने के लिए मतादान किया था विपक्षी दलों ने इस कदम को लोग तंतर पर हमला बताया और सुप्रीम कोट से इसे अलसमिधानिक बताते हुए पलटने की अपील की इसके बाद से इस कदम के खिलाफ विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं लोपेस ओबरेडोर पिछले दो चुनाव हारने के बाद जुलाई 2018 में मैक्सिको के राश्टपती चुने गए नैशनल इलेक्टोरल इंस्टिट्यूट देश में चुनावों की देखरेक करता है और राश्टपती लोपेस ओबरेडोर इसके कामकाज के लंबे वक्त से आलोट चक रहे हैं वारल विडियो में नजर आ रही इमारतें और मैदान के बीच में देख रहा खंबा इस तस्वीर में देखा जा सकता है इसके बाद गूगल मैप की मदद से वारल विडियो में देख रही दुकानों को खो जा गया सैटेलाइट व्यू की मदद से मैदान के बीच में लगा खंबा और आसपास की इमारतों को खुब खुब देखा जा सकता है इस तरह वारल विडियो के फैक्ट चेक से ये साफ हो जाता है कि वीडियो मैक्सिको की राजधानी मैक्सिको सिटी में हुए विरोध दर्शन का है पाकिस्तान का इससे कोई लेना देना नहीं टीम फैक्ट चेक गुड नियूस टुड़े सोशल मीडिया पर एक वीडियो वारल है जिसमें कबर खोद कर एक विक्ति को जिन्दा बाहर निकाला जा रहा है दावा किया जारा कि वीडियो पंजाब का है जहां एक नकली पीर बाबा कबर समेथ बाहर निकाल लिया गया वारेल वीडियो की सच्चाए क्या है हमने इसके पड़ताल की सोचल मीडिया पर ये वीडियो तेज़े से वारेल को रहा वीडियो में कुछ लोग पहले कबर के उपर से मिट्टी हटाते हैं और कबर खोदने के बाद वहां मौझूद लोग अंदर पैठे एक शक्स को वहां से बाहर निकालने की कुशिश करते हैं देखे जा रहे हैं एक फेस्बूक यूजर ने वारेल वीडियो को शेर करते में लिखा है मुरीदों के पुकारने पर पीर सहब कबर से उत्तर देते थी पंजाब पुलिस को बता चल गया तो पीर सहब को आवाज समेथ कबर से ही बाहर निकाल लिया एक बार आप लोग भी पीर सहब के दर्शन अवश्य करें वारेल वीडियो चौकाने वारा था कोई वैस्पीर जिंदा कबर के अंदर कैसे पहुँच गया और पुकारने पर कबर के अंदर से ही जवाब देते थे ये चौका रहा था लिहासा गुड न्यूस टुड़े की फैट चेक टीम ने वारेल वीडियो के पीछे चुपे असली कहाने को बाहर निकाले में चुट गई तैकिकार के लिए तीन बातों को ध्यान में रखा गया क्या वागई वारेल वीडियो पंचाब का है अगर दावा सही है तो घटना कब की है या जान भूच कर यूजर्स को घुमराख किया जा रहा है इन बातों को ध्यान में रखते वे फैट चेक टीम ने पनी परताल शुरू की वीडियो के कई ग्रैप्स निकाले गए और उन्हें गूगल रिवर्स इमेज के ज़र ये सर्च किया गया इस दौरान एक पाकिस्तानी पत्रकार का वेरिफाइट चुटर हैंडल से किया गया एक ट्वीट मिला 15 फरवरी 2020 को इस वीडियो को ट्वीट कर इसे पाकिस्तान के सियाल कोट का बताया गया था मतलब परताल की पहले चरण में ही ये तो साफ हो गया कि भारत से वीडियो का कोई संबध नहीं है लेकिन ख़बर को पफ़ता करने के लिए हमने पनी परताल रूखी नहीं तेकिकार के अगले चरण में हमें बारल वीडियो से जुड़ी वीडियो रूपोर्ट एक आधिकारी की यूट्यूब चानल पर भी मिले 19 फरवरी 2020 को अपलोट की हुए वीडियो में दी गई जानकारी के मताबिक ये खटना पाकिस्तान के सियाल कोट शहर की है कबर में बैठा एक फ्रक्स काला जादू करने के लिए लोगों से पैसे लेता था और उन्हीं बेवकूप बना रहा था वीडियो में दिख रहे हैं वैक्तिनी लोगों से ये कहकर भी धोखा दिया था कि वो 40 दिनों तक कबर में बिना कुछ खाए पिये रहेगा लेकिन वो सभी बुनियाद इस विधाओं के साथ कबर में रह रहा था और बाहर जाने के लिए कबर के चारों और कई सुरंगे भी खोद रखी थी जब यह खबर पुलिस तक पहुंची तो पुलिस ने इस जाली पीर का भांडा फोड़ा और उसे गरफ्तार किया यह आदमी सालों से लोगों को बेवकूफ बना रहा था एक आधिकारिक वेबसाइट ने 19 फरवरी 2020 को कबर में रहने वाले इस पीर पर एक वीडियो रिपोर्ट भी की थी जुसमें इस पीर के बारे में पूरी जानकारी दी गई थी वीडियो रिपोर्ट में दिखा गया है कि कबर के अंदर ये शक्स किस-किस तरह किस विधाओं के साथ रहता था और लोगों को इस धोंग से बेवकूफ बनाता था इस तरह हमारी परताल में भारत के पंजाब में एक पीर को पंजाब पुलिस द्वरा गरिफतार किया जाने का वारल दावा वालत साबित हुआ वारेल वीडियो पाकस्तान के पंजाब प्रांस सियाल कोट का पुराना वीडियो है जिसे अब भारत से जोड़कर शेयर किया जा रहा है वारेल वीडियो का भारत से कोई लेना देना नहीं है वारेल वीडियो का भारत से कोई संबंध नहीं है टीम फैक्ट चेक, गुड नियूस टुटेट रूस और यूक्रेन के बीच छड़ी जंग को एक साल पूरा हो चुका है लेकिन जंग में अभी निर्डायक मोड नहीं आ सका ठका देने वाले इस यूद में सबसे ज़्यादा नुकसान आम लोगों का हुआ है अलाकि इस जंग से जोड़ी कई तस्वीरे सोशल मेडिया पर वारल हुई है जिन में से कुछ सही है तो कुछ पूरी तरफ फेक निकली सोशल मेडिया पर कई ऐसे वीडियो और तस्वीरों को रूस यूक्रेन की जंग का बदा कर वारल किया गया अलाकि पड़ताल के दौरान इन तस्वीरों और वीडियो को लेकर कई बार सामने आया कि इनका रूस यूक्रेन की जंग से कोई तालुक नहीं है अब ऐसे ही एक वीडियो को वारल किया जा रहा है इसमें दावा किया जा रहा है कि रूस के खिलाब जंग में हिस्सा लेने के लिए यूक्रेन में नागरिकों पर जवरन दवाव बनाया जा रहा है वारल वीडियो में कुछ लोगों को एक खंबे पर प्लास्टिक से बदे हुए दिखाया गया है जिनके सामने सैनी खड़े हैं जो उनसे बात भी करते जा रहे हैं वारल पोश्ट में कहा जा रहा है कि ये तस्वीरे अफगानिस्तान की नहीं बलकि यूक्रेन की है जहां नागरिकों पर अवियुद में शामिल होने के लिए कुछ इस तरह का दवाव वनाया जा रहा है यकीनन ये अपने आप में चौकाने वाला है ये बात सही है कि इतना लंबा इयुद चलने की उमेद न तो रूस को थी नहीं यूक्रेन को ऐसे में जारी जंग को लेकर इस तरह का दवाव यकीनन मानव अधिकारों को लेकर भी बड़े सवाल खड़े करता है लिहाजा फैक्ट चेक टेम ने इसकी परताल का फैसला किया अपनी परताल के लिए हमने वीडियो के कुछ की फ्रेम्स को गूगल रिवर्स इमेज सर्च टूल में डाल कर तलाशना शुरू किया तो हमें इस दोरान एक साओधी के पत्रकार का ट्विट मिला जिसमें कुछ तस्वीरों का कोलाज और अर्बी में लिखा गया पोश्ट मिला इसे 2022 में 22 मार्च को अपलोड किया गया इसमें जानकारी दी गई है कि यूक्रेन की पब्लिक कमेटी के तरफ से जारी नियाओं के तहट महिला और पुरुष चोरों को खंबो से बांधा गया अपनी परताल को आगे बढ़ाते हुए जब हमने यूक्रेन थिफ्स टाइट टू पोल्स कीवर्ट के जरिये खबरों को खंबालना शुरू किया तो हमें इस दावरान फ्रांस की एक न्यूज वेब साइट पर चपी रिपोर्ट हाथ लगी जिसमें भी कुछ इसी तरह की जानकारी दी गई है इस रिपोर्ट में बताया गया है कि इस तरह की हटना है पूरे देश में हुई है जहां इस तरह से चोरी करने वाले लोगों को सजा दी गई है ऐसे तकरीवन 17 वेडियो सामने आचके है ये उक्रेन के शहर क्यू के नाम से जुड़ी एक वेव साइट पर भी इस तरह की एक रिपोर्ट में ऐसा जिक्र किया गया है कुछ और मेडिया वेव साइट पर भी इसी तरह की रिपोर्ट का जिक्र किया गया है हमारी परताल में ये साफ हो गया कि वारल वेडियो में जिस तरह से दावा किया जा रहा है कि ये उक्रेन में नागरिकों को युद्ध के लिए पकड़ा जा रहा है इनकार करने पर उन्हें अपमानित किया जा रहा है सजा दी जा रही है वो गलत है असल में पकड़े गए लोग चोर है जिने घरों और दुकानों में चोरी करने की सजा दी जा रही है साल 2011 में पाकिस्तान के शैर एप्टाबाद में अमेरिकी हमले में हुई अलकाइदा के चीफ उसामा बिन लादिन की मौत में पाकिस्तान आर्मी और इस आतंकवादी संगटन के बीच के तालुकात के कले खोल दी थी मीडिया रिपोर्ट के मताबएक पाकिस्तान अफगानिस्तान के बौर्डर पर अब भी अलकाइदा के आतंकवादी सक्रिये हैं इसी बीच सोशल मीडिया पर एक तस्वीर वाइरल हो रही है जिसमें दाई और पाकिस्तानी आर्मी की वर्दी पहने हुए एक शक्स एक अध्यर उम्र के आदमी के साथ बैट कर मिटिंग कर रहा है इस तस्वीर को शेयर करते हुए कुछ लोग से पाकिस्तान की खूफिया एजनसी आईएसाई के चीफ नदीम अंजम और अलकाइदा के नए चीफ सैफल आदेल के बीच की गुप्त मिटिंग बता रहे हैं वारल तस्वीर की सचाय क्या है परताल करती रिपोर्ट देखिए दुनिया के सबसे खुंखार आतंकी संग्ठनों में शुमार अलकाइदा के अगुआ रहे उसामा बिन लादेन का खत्मा 2011 में ही हो गया लेकिन 11 साल बाद भी इस संग्ठन की चर्चा थम नहीं रही उसामा के खात्मे से पाकिस्तानी फोज के आतंकियों से रिष्टों का खुलासा भी तब हुआ हाला कि पाकिस्तान कभी अपनी हरकतों पर शर्मिंदा नहीं हुआ अब भी पाकिस्तान अफगानिस्तान बॉर्डर पर अलकायदा से जुड़े आतंकियों के सक्रीय होने की बात कही जा रही है इसे लेकर कई मेडिया रिपोर्ट्स विछपी हैं जिसमें इसका बकायदा जिक्र किया गया है ये भी बात सही है कि पाकिस्टान आतंकियों का पनहगा रहा है लेकिन वो इस से इंकार करता रहा है जबकि समय-समय पर अपनी हरकतों और करतूतों की वज़ा से बैनकाब होता आया है अब एक बार फिर सोशल मीडिया पर वायल तस्वीर से पाकिस्तान पर सवाल उट रहे हैं इस तस्वीर में एक अधेड उम्र के शक्स को बैठे देखा जा रहा है जिसके बाई तरफ पाकिस्तानी फोज की वर्दी पहने एक शक्स बैठा दिखाईते रहा है इस तस्वीर को शेयर करते हुए दावा किया जा रहा है कि ये वर्दी में बैठा शक्स पाकिस्तान की खूफिया आजेंसी आईस आई का चीफ नदीम अंजुम है जबकि अधेड उम्रवाला शक्स अलकाईदा का नया चीफ सैफ अल आदेल है और दोनों के बीच गुप्त मीटिंग चल रही है इस तस्वीर को यूजर शेयर करते हुए हिंदूओं को एक जूट होने की दलील भी दे रहे है यकीनर ये मामला पूरी तरह हैरान कर देने वाला है क्योंकि कंगाली के कागार पर पहुँच के पाकिस्तान की हालत ये है कि वो पूरी दुनिया के सामने कर्ज की भीक मांग रहा है ऐसे में अलकाईदा के रिष्टों का ये सबूत उसे खाली कर देगा क्या ये खौब भी उसे नहीं सता रहा है यही वज़ा है कि फैक्ट चेक टीम ने इस तस्वीर की तहह तक जाने का फैसला किया अपनी परताल के लिए हमने वारल तस्वीर को रिवर्स सर्च इमेज टूल में डाल कर खंगाला तो हमें एक वेवसाइट की रिपोर्ट मिली जिसमें पाकिस्तान के बल्चिस्तान प्रांत के एक मंतरी अब्दूर रह्मान खेतान से जुड़ी एक रिपोर्ट मिली जिसमें मंतरी के घर तीन लगों की बाड़ी मिली थी इन सभी के शरीर गोलियों से चलनी थे आरोफ है कि मंत्री अपनी प्राइवेट जेट चला रहे हैं इसके बाद मंत्री के खिलाब प्रदर्शन हुए और इन्हें गिरफतार कर लिया गया इसके बाद फिर जब हमने तस्वीर पर गौर किया तो इसमें फौज के सदिकारी की नेम प्लेट भी दिखाई थी जिस पर यूसुप लिखा दिखाई दिया जब इस नाम से हमने अपनी परताल आगे बढ़ाई तो हमें एक और मेडिया रिपोर्ट मिनी जिसके मुदाबिक पाकिस्तानी फौज के सदिकारी का नाव मेजर जनरल मुहमद यूसुप मजोका है यूसुप बल्चिस्तान की राजधानी क्वेटा में मौजूद पाक फौज के फरंटियर कोर नॉर्थ के आईजी है अलाकि ये भी सच है कि पाकिस्तान की खुफिय अजनसी आईएसाई के चीफ नदीम अंजुम भी बल्चिस्तान के फ्रंटियर कोर नौर्थ के आईजी रचके हैं हमारी पड़ताल में ये साफ हो गया कि जिस शक्स को आईएसाई चीफ बताया जा रहा है वो पाकिस्तानी फाउच का दूसरा अधिकारी है जबकि अलकाइदा चीफ के नाम पर बल्चिस्तान के मंतरी की फोटो है फैक्ट चेक टीम के पड़ताल में वारल पोश्ट का दावा गलत पाया गया फैक्ट चेक टीम गुड़नी श्टुडे सोशल मीडिया पर एक पोस्ट वारल हो रही है जिसमें एक बैंक में खाता बंद करवाने वालों की होड़ बताई जा रही है कहा जा रहा है कि ये भीड बैंक के उस फैसले के बाद लगी है जिसमें उसने जाने माने उद्यूपती अदानी को कर्ज देने का फैसला जारी रखने को कहा है क्या है वैरल पोस्ट की सच्चाई देखते हैं इस रिपोर्ट पे बीते दीनों जाने माने कारोबारी गौतम अदारी की कमपनियों को लेकर उठेवी विवाद के बेच कई अफवाएं भी फैली इन अफवाओं को सोशल मेडिया ने पंक दिये जिसका नतीजा ये रहा कि बिना किसी जाँच परताल के लोग इन्हें शेयर करते चले के ऐसी ही एक पोश्ट बहुत तेजी से वारल हुए जिसमें कहा गया कि एक बैंक की अंतरराष्टी शाखा में लोगों ने अपने खाते महच इसलिए बंदकराने शुरू कर दिये कि बैंक अधारी को जारी वित्ती सहता रोकने को तयार नहीं था वो भी उनकी कमपनियों के बारे में जानते हुए भी सोशल मेडिया पर इससे जुड़ी कई पोश्ट वारल हो रही है जिसमें कुछ इसी तरह का दावा किया जा रहा है वारल पोश्ट में एक तस्वीर के साथ कुछ जानकारियां साजा की गई है तस्वीर में एक बिल्डिंग पर बैंक आप बड़ोदा देखा जा सकता है बिल्डिंग के ठीक बाहर लोगों की कतार नजर आ रही है इस फोटो को लेकर दावा किया जा रहा है कि ये तस्वीर साथी अरब के अल एन शहर की है जहां लोगों की भीड अपना खाता बंद कर पहुची है ऐसा वो बैंक के उस फैसले के बात कर रही है जब अदारी की कमपनियों के फरजी वाड़े के बावजूद बैंक के सीयों ने अदारी समू की आर्थिक मदद जारी रखने का फैसला किया है इससे जोड़ी पोश्ट की सोशल मेडिया पर बाढ़ा गई है अलग जैसे फैसले नियम और कानून के दायरे में रखकर होते हैं ऐसे में बैंक के फैसले का विरोध जनता अपने खाते बंद करकर ये थोड़ा पचा पाना मुश्किल है अपनी इस परताल के लिए हमने बैंक के ऑफिशल टुटर एकाउंट को खंगाला शुरू किया इस दोरा थी के सेंटर बैंक से इसकी अनुमती भी एक साल पहले ही ले ली थी कस्टमर्स के लिए 20 जनवरी 2023 को जारी किये गए नोटिस के अनुसार शाखा को 22 मार्च 2023 तक बंद कर दिया जाएगा इसमें ये भी बताया गया कि स्मूद बैंकिंग के लिए सबी खातों को आवुधाबी की ब्रांच में ट्रांसफर किया जा रहा है बैंक खाता बंद कराने वाले लोग 22 मार्च से पहले अपने खातों को बंद कर सकते हैं कुल मिलाकर हमारी पड़ताल में ये साफ हो गया कि वारल पोश्ट में किया जा रहा दावा भरमित करने वाला है पूरी तरह सही नहीं है पोश्ट में तथ्यों को तोड मरोड कर पेश किया गया है खाता बंद कराने के वज़ा बैंक की तरफ से ब्रांच बंद करने का किया गया फैसला है ना कि अधारी समू को की जा रही मदद फैक चेक टेम गुड़निश टूड़े